जिसके पास कमी है, गरीबी है, वे वासना छोड़ दे बस। जिसके पास धन संपदा और सत्ता है, वो सेवा के द्वारा अपना मंगल कर सकते हैं। और जिनके पास अभाव है, वे त्याग की तीव्रता के द्वारा अपनी मुक्ति का अनुभव कर सकते हैं। बाहर के बड़पन अपने थोप कर बड़े बनने के झंझट में मत पड़ो। अपने नन्हे मय को बड़े मय परमात्मा में डुबो कर सचमुच में बड़े हो जाओ भैया। छह बड़े बड़े, आठ बड़े बड़े धनाढ्य लोगों को 25 वर्ष पहले विश्व के बड़े धनाढ्य लोग घोषित किया था अमेरिका ने। लेकिन धन भी मिथ्या और धनाढ्य रहना भी मिथ्या है। ओ, मिस्टर चार्ल्स सबसे बड़ी स्टील कंपनी का मालिक पाँच वर्ष तक, आखिरी 25 साल में पाँच वर्ष तक उधारी संपत्ति से जिया और दिवालिया होकर मर गया। ये बाहर का धन देख लो। हॉवर्ड हब्सन सबसे बड़ी गैस कंपनी, पेट्रोल कंपनियों के मालिक। तुम्हारे पास लाख दो लाख करोड़ दो करोड़ हो सकते हो, उसके पास कई मिलियन, मिलियन बराबर पाँच करोड़, साढ़े चार करोड़, कई मिलियन और सैकड़ों हजारों मिलियन होते तब बिलियन और ट्रिलियन बनते। बिलियन और ट्रिलियन का मालिक हॉवर्ड हब्सन सबसे बड़ी गैस कंपनी का मालिक पागल होकर मर गया। दुनिया को मोहब्बत करोगे तो कुछ न कुछ गड़बड़ी देगी। अथर्व कंटन सबसे बड़ा किराने कंपनी है। यहाँ किराने की दुकान में लाख दो लाख का माल होता है, वहां तो एक एक दुकान में करोड़ों का माल होता है। ऐसे कई बाजारों का मालिक अथर्व कंटन सबसे बड़ा किराने का व्यापारी मरते समय अपना कर्ज न चुका सका। धन सदा नहीं रहता, सत्ता सदा नहीं रहती और परमात्मा कभी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ता। Mister Richard Whitney New York stock exchange company का प्रेसिडेंट, जेल में ही मर गया आखिरी में। और अल्बर्ट फाल राष्ट्रपति का सहायक मंत्री, और पैसे चाहिए और खप्पे खप्पे में पकड़ा गया और जेल में बुढ़ापा व्यतीत हुआ। उसने रहम की दरखास्त करी कि मेरी मौत नजीक आई है, पैरल पर छोड़ो तो मैं घर पे मरूं, और घर पे मर गया दुखी होकर। सबसे बड़े वॉल स्ट्रीट न्यूयॉर्क का मालिक जैस, जेसी लीवर अमीर था, आत्महत्या करके मर गया। मिथ्या जगत को अपने पास इकट्ठा करके कोई बड़ा बनना चाहता है, वो बड़ा महामूर्ख है। धन से बड़ा बनेगा तो बड़ा मूर्ख है, सत्ता से बड़ा बनने की कोशिश करता है तो भी उसका पड़ोसी है। शरीर और बल से बड़ा बनना चाहता है तभी भी गामा पहलवान मक्खी उड़ाने की ताकत नहीं रखता था, इतना मोहताज होकर मरा। इसलिए बाहर के बड़पन में थोप कर बड़े बनने के झंझट में मत पड़ो, अपने नन्हे मय को बड़े मय परमात्मा में डुबो कर सचमुच में बड़े हो जाओ भैया। क्या करिए, क्या जोड़िए, थोड़े जीवन काज, छोड़ी छोड़ी सब जात है, देह गेह धन राज। हाड बड़ा हरि भजन कर, द्रव्य बड़ा कछु दे, अकल बड़ी उपकार कर जीवन का फल अपने आत्मा का उद्धार कर। जिसके पास कमी है, गरीबी है, वे वासना छोड़ दे बस। धनियों को देखकर वे स्वप्न छोड़ दे। जैसा आया गुजर बसर करे और ईश्वर में प्रीति लगाए, आसानी से मुक्ति के रास्ते पहुँच जाए। अमीर के पास, सुविधा वाले के पास सेवा ज़रूरी है। जिसके पास धन संपदा और सत्ता है, वो सेवा के द्वारा अपना मंगल कर सकते हैं, और जिनके पास अभाव है, वे त्याग की तीव्रता के द्वारा अपनी मुक्ति का अनुभव कर सकते हैं। क्योंकि परमात्मा तो सबका आत्मा है। सब कलेक्टर नहीं बन सकते, प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकते, लेकिन सब परमात्मा का आनंद पा सकते, ज्ञान पा सकते, माधुर्य पा सकते, वात्सल्य पा सकते, प्रेम पा सकते, स्वप्न में दीदार पा सकते, जागृत में दीदार पा सकते, और जागृत के दीदार के बाद भी भगवान जिससे भगवान है, उस आत्मा परमात्मा का ज्ञान पाकर मुक्त आत्मा ब्रह्मात्मा हो सकते हैं। धनियों को तो धन छोड़ के पहले ही निर्धन कर दिया और कई धनी धन छोड़कर मरते लेकिन ईश्वर के रास्ते आप चार कदम चले हैं तो मौत भी उस कमाई को छीन नहीं सकती। किसी कारण से अपराध कर लिया बड़ा गुरु का, गुरु को पायमान हुए। है मूर्ख, लापरवाह शिष्य, मेरी भिक्षा का अन्न तू चमारों पर ब्याज का जुल्म करने वाले चमार से अन्न खिलाया, जा तुझे चमार योनि में भटकना पड़ेगा एक बार। वो साधक मरा और रघु चमार के घर जन्मा।
लेकिन अगले जन्म की साधना कहाँ जाए? दस साल की उम्र में रघु चमार का बेटा रहीदास चम चम चपकने लगा अगले जन्म की मंत्र दीक्षा और साधना के प्रभाव से। संत तुलसीदास उसको, उसके दर्शन करने गए और चमार के पुत्र को तुलसीदास ने गले लगाया, क्योंकि वो चमार का पुत्र बाहर से था, भीतर से दीक्षा लिया हुआ गुरु का पुत्र था, सतगुरु का सत शिष्य था। संत बीज पलटे नहीं, चाहे युग बीते अनंत, ऊंच नीच घर अवतरे रहे संत को संत। दीक्षा ली एक बार संत का बेटा बन गया तो मौत क्या बिगाड़ेगी? छोटी जाति में जन्म लिया तो क्या बिगाड़ लेगा? और रहीदास ऐसे आगे निकल गए, इतने ऊंचे उठ गए। महाराज आपको क्या बताऊं, सदना पीर रहीदास का नाम और प्रतिष्ठा सुनकर रहीदास को पटाने आया कि तुम कलमा पढ़ लो, कुरान पढ़ लो, तुमको सदना पीर कहता है कि मैं रहीदास पीर बना दूंगा और तुम्हारी बड़ी ख्याति कराऊंगा। सारे प्रलोभन और सारे कुछ बताए, काफर ऐसे होते हैं, बुत परस्ती होते हैं। रहीदास ने सब सुना। फिर रहीदास ने कहा कि तुम्हारी बात मैंने सुन ली, अब मेरी बात सुनो। तुम कहते हो कि खुदा निराकार है, खुदा कलाम कुरान बताओ, फिर क्यों जीव मार कर खाओ? दिन भर रोजा रखो, रात शाम को मुर्गी मारो और तुम मुझे उसी रास्ते ले जाने आए हो। खुदा नाम बलिदान चढ़ाओ, सो अल्लाह को दोष लगाओ। दिन भर रोजा नमाज गुजारे, संध्या समय पुण्य मुर्गी मारे, भक्ति करे फिर खून बहावे, पामर किस विधि दोष मिटावे। जिसमें जीव हिंसा लिखी वह नहीं खुदा कलाम, दया करे सब जीव पर सोई अहले इस्लाम। निराकार तुम खुदा बताओ, कुरान खुदा का कलाम ठहराओ। कलाम कहो तो बने साकारा, फिर कहाँ रहा खुदा निराकारा। तुम बताते खुदा निराकार है, तुम बुत परस्ती वाले हो। इस प्रकार सदना पीर की जो भी युक्तियां थी काटी और सनातन धर्म के ज्ञान से सदना पीर की बुद्धि को प्रकाशित कर दिया और सदना पीर रहीदास के चरणों में शिष्यत्व स्वीकार करके अमरदास नाम रखकर अमर यात्रा करने लगा। सिकंदर लोदी को पता चला कि सदना पीर गया था गुरु बनने को, लेकिन रहीदास के प्रभाव में और ज्ञान में आकर चेला बन गया है। तो सिकंदर लोदी ने सदना पीर को शिष्य बनाने वाले रहीदास को बुलाया। पहले तो प्रलोभन दिए कि तुम सदना पीर के गुरु, रहीदास पीर, लेकिन तुम हमारे इस्लाम में आ जाओ, तो तुम्हें ऐसा देंगे वैसा देंगे। लेकिन जिसको सत्य का पता चल गया वो मिथ्या प्रलोभन में क्यों फंसेगा और मिथ्या डांट फटकार का शिकार क्यों होगा। सिकंदर लोदी ने देखा कि ये प्रलोभन में नहीं आता तो उसको डांटना शुरू किया, रहीदास को हैरेसमेंट दिया और राजा के सामने सेनापति खड़े, सेना खड़ी, सिपाही खड़े और एक संत खड़े हैं, कैसा बीता होगा। इस्लामी शासन था, लेकिन जिसको सत्य का बोध हो गया वो कहां डरे। सिकंदर लोदी ने अपने मुल्ला मौलवियों के द्वारा खूब रहीदास को उपदेश दिलाया, डांट फटकार करवाया। आखिर में कहा कि हे काफर, अगर तू कलमा नहीं पढ़ता, सिकंदर लोदी को बिना सिकंदर पीर नहीं बनाता तो तेरी खाल खिंचवा देंगे, पत्थर बांध कर जमुना जी में डुबो देंगे। कुछ बोल। रहीदास कहता है क्या बोलूं सिकंदर लोदी, वेद धर्म है पूर्ण धर्मा, वेद अतिरिक्त और सब भरमा, वेद धर्म की सच्ची रीता और सब धर्म कपोल प्रतीता, वेद वाक्य उत्तम धर्म निर्मल जा का ज्ञान, यह सच्चा मत छोड़कर मैं क्यों पढ़ूं कुरान। श्रुति शास्त्र स्मृति गाई प्राण जाई पुनः धर्म न जाई, कुरान बहिश्त न चाहिए। बोले बहिश्त में हूरे हजारें मिलेगी, शराब के चश्मे होंगे, लेकिन मुझे शराब के चश्मों से शराब पीना नहीं है। बिस्त में एक दो हुर यहां तंग कर देती तो हजारें वैश्याएं क्या हाल करेगी, मुझे वो बिस्त नहीं चाहिए, मुझे तो आत्मा का सत्य बिस्त में गुरुजी ने प्रसाद चखा दिया है। प्राण जाई धर्म न जाई, कुरान बहिश्त न चाहिए मुझको हूरे हजार, वेद धर्म त्यागू नहीं जो गले चलाओ कटार, वेद धर्म है पूरन धर्मा करी कल्याण मिटावे भरमा, सत्य सनातन वेद है ज्ञान धर्म मर्याद, जो ना जाने वेद को वृथा करे बकवाद। सिकंदर लोदी के सामने रहीदास कहते हैं जो न जाने वेद धर्म को वृथा करे बकवास, क्या सत्य की ताकत है।
मैं नहीं दब्बू बाल गंवारा, गंग त्यागूं गहूं ताल किनारा, प्राण तजूं पर धर्म न देऊं, तुमसे शाह सत्य कह देऊं, चोटी शिखा कबहू न त्यागूं, वस्त्र समान मिथ्या दे भले त्यागूं, कंठ कृपाण की करो प्रहार, चाहे डुबाओ सिंधु मझधार। ओम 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 मना वही सत्य सनातन। ओम।